एपिसोड के स्टार्ट में हमें लाइब्रेरी सिटी को दिखाया जाता है, जो कि डेंजर और अपॉर्चुनिटी के साथ भरी हुई है और इस सिटी का स्ट्रक्चर लेब्रिंथ की तरह है, जहाँ पर सिटी के ज्यादातर लोग गैम्बल करते रहते हैं। इसके बाद हमें इस anime के मेन कैरेक्टर को दिखाया जाता है, जिसका नाम होता है निक, और ये एक popular adventurer group countless battle arts का एक लाइट फाइटर है और निक की एक काफी खूबसूरत गर्लफ्रेंड भी होती है। और निक का एम होता है अपने एडवेंचरर ग्रुप को एक बहुत ही ज्यादा ऊंची जगह पर लेकर जाना, लेकिन निक का सपना यहाँ पर टूट जाता है क्योंकि एक बंदा निक को उस ग्रुप से बाहर निकाल देता है और निक को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होता है कि निक के साथ एक क्या हो रहा है। निक बोलता है, आर्गस जो कि मेरे फादर की तरह है, उसने मुझे मेरी पार्टी से ही बाहर निकाल दिया। और वही दूसरी तरफ निक की गर्लफ्रेंड भी निक के साथ ब्रेकअप कर लेती है और इतना सब कुछ होने के बाद निक के ऊपर एक काफी ज्यादा बुरा असर पड़ता है। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि निक एक काफी बड़ा आइडल का फैन बन चुका होता है और ये इन आइडल के कॉन्सर्ट देखने में काफी ज्यादा पैसे बर्बाद कर देता था और निक की एक फेवरेट आइडल भी थी जिसका नाम होता है एगेट। इसके बाद हमें निक का एक फ्लैशबैक को दिखाया जाता है, जहाँ पर निक को अपने ग्रुप से बाहर निकल दिया गया होता है और निक उदास होकर बैठा हुआ होता है और वहाँ पर बहुत ही जोर से बारिश भी हो रही होती है और निक सोचता है कि आखिरकार ऐसा क्यों हुआ। और फिर हमें निक और आर्गस का कॉन्वर्सेशन दिखाया जाता है, जहाँ पर आर्गस निक को बोलता है, तुम्हारा माइंडसेट बिल्कुल भी एडवेंचरर की तरह नहीं है और मैंने तुम्हें तब से पाला है जब से तुम एक बच्चे थे और मैंने तुमको अपने पार्टी में भी रखा और तुम्हें लगता है कि तुम काफी बड़ी बड़ी बातें कर सकते हो। आर्गस निक को बोलता है, हम दोनों की सोच एक जैसी नहीं है और अब से तुम खुद का ख्याल खुद ही रखोगे। और ऐसा बोलने के बाद आर्गस निक को ग्रुप से बाहर निकाल देता है। इसके बाद हमें फिर से निक को दिखाया जाता है और निक सोच ही रहा होता है, तभी वहाँ पर एक लड़की आ जाती है और वो लड़की निक के पास आकर बोलती है कि अरे तुम तो भीग रहे हो। निक उस लड़की को इग्नोर करके बोलता है कि तुम यहाँ से चले जाओ और वो लड़की सोचती है कि क्या ये लड़का मुझे गली का कुत्ता समझ रहा है। फिर वो लड़की निक को एक टिकट देती है और बोलती है कि तुम्हें बता दूं कि मैं एक आइडल हूँ। निक बोलता है कि आखिरकार तुम मुझसे चाहती क्या हो, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। वो लड़की बोलती है कि एक आइडल की ड्यूटी दूसरों को चीयर करना और एनकरेज करना होता है। फिर वो लड़की निक को टिकट देकर वहाँ से जाने लगती है और बोलती है कि कल मेरा कॉन्सर्ट है, तुम जरूर मेरे कॉन्सर्ट को देखने आना। देन अगले सीन में हम निक को वही लड़की के कॉन्सर्ट में देख पाते हैं और निक बोलता है कि मैं काफी ज्यादा खुश हूँ कि मैं इस लड़की के कॉन्सर्ट में आया। वही हम निक को उसके घर में देख पाते हैं और निक उस लड़की का काफी ज्यादा बड़ा फैन हो जाता है। देन अगले सीन में हमें निक को दिखाया जाता है जो कि एडवेंचरर पार्टी प्लेस में आया होता है ताकि वो अपने लिए एक पार्टी मेंबर ढूंढ पाए और वो पार्टी मेंबर के साथ काम करके पैसे कमा सके और पैसे से वो अगेट के नाम की और भी सारी चीजें खरीद सके। अब निक अंदर जाता है और वो एक बंदे के साथ बात करने की कोशिश करता है, लेकिन जब वो बंदा पीछे घूमता है तो निक काफी ज्यादा अजीब सा बिहेव करना शुरू कर देता है और उतने में ही एक दूसरा बंदा आकर उस एडवेंचरर से बोलता है कि तुम मेरी पार्टी ज्वाइन करोगे और वो बंदा एक्सेप्ट भी कर लेता है। और ये देखकर निक कहने लगता है कि मैं किसी पर भी ट्रस्ट नहीं कर सकता।
इसके बाद निक एक रेस्टोरेंट में खाना खाने आ जाता है और वो वहाँ पर देखता है कि वहाँ पर काफी सारे पार्टी मेंबर एक साथ खाना खा रहे हैं, क्योंकि सभी लोगों ने न्यू ग्रुप ज्वाइन किया है, इसी खुशी में वो लोग पार्टी कर रहे हैं। तभी वहाँ पर एक वेट्रेस बोलती है कि यहाँ पर सीट खाली नहीं है, इसलिए आप सभी लोगों को एक ही टेबल को शेयर करना पड़ेगा। और वो लोग भी वेट्रेस की बात मान लेते हैं और वो सभी मिलकर निक की टेबल में जाकर बैठ जाते हैं। और निक उन लोगों को देखकर बोलता है, क्या ये लोग पार्टी के मेंबर है? नहीं नहीं, मुझे नहीं लगता ये लोग पार्टी के मेंबर हो सकते हैं। तभी हम देख पाते हैं कि निक के टेबल में बैठे हुए एक लड़की के पास एक ड्रंक लड़का आता है और वो लड़का उस लड़की से कहने लगता है, क्या तुम मेरे साथ एडवेंचरर पर चलोगी? वो लड़की पीछे मुड़कर उस लड़के को काफी ज्यादा खतरनाक तरीके से देखने लगती है, जिसकी वजह से वो बंदा डर जाता है और पीछे भाग जाता है। और वही निक उस लड़की के डंडे को देखकर बोलता है कि इस डंडे के ऊपर जेम लगा हुआ ये तो काफी ज्यादा प्रीसियस है और शायद इस लड़की के कपड़े भी काफी ज्यादा महंगे हैं, शायद ये लड़की किसी अमीर खानदान की होगी, लेकिन कर ये यहाँ पर कर क्या रही है? निक कहने लगता है, दिखने में तो ये लड़की एक मेज लग रही है, लेकिन अगर अच्छी तरीके से देखा जाए तो ये एसोसिएशन भी लग रही है। अब निक की नजर दूसरे बंदे पर जाती है जो कि उसी टेबल पर बैठा हुआ होता है और निक उस बंदे को देखकर बोलता है, अरे ये तो एक प्रेस्ट है और इसने तो काफी ज्यादा पिया हुआ है। और निक को उस लड़के के पास से कुछ कॉस्मेटिक्स की स्मेल आता है और निक सोचता है, लगता है ये प्रेस्ट किसी लड़की के पास गया होगा। निक देखता है इस प्रेस्ट ने तो एक भी स्टैंडर्ड मेडल भी नहीं डाल रखा है और ये देखकर निक समझ जाता है कि ये एक एक्स प्रीस्ट है। और ये देखकर निक सोच में पड़ जाता है और वो बोलता है, एक हीलर की तो पार्टी में बहुत ही ज्यादा जरूरत होता है, लेकिन इसको कोई भी क्यों नहीं पूछ रहा पार्टी में ज्वाइन करने के लिए। इसके बाद निक की नजर तीसरी लड़की पर जाती है जो कि एक ड्रैगनॉइड होती है और वो ड्रैगनॉइड काफी ज्यादा उदास बैठी हुई होती है। और तभी निक के पास और उन बाकी लोगों के पास अपनी अपनी ड्रिंक पहुंच जाती है और निक उस ड्रिंक को देखकर बोलता है, बाहर में गया एडवेंचरर बनना और बाहर में गया गर्लफ्रेंड बनाना और कोई भी दोस्त भरोसे के लायक नहीं है। और फिर वो चारों मिलकर ड्रिंक एक साथ पी लेते हैं और वापस से उस ग्लास को टेबल पर पटक देते हैं और एक साथ बोलते हैं, हम लोग ह्यूमन पर ट्रस्ट नहीं कर सकते। और ये बात सभी लोग एक साथ बोलते हैं, जो देखकर वो चारों लोग काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं। देन अगले सीन में हमें उस मेज लड़की की स्टोरी बताई जाती है, जहाँ पर हम देख पाते हैं कि वो लड़की काफी ज्यादा खतरनाक लाइटनिंग स्ट्राइक करती है, जो देखकर दो लोग उसकी काफी ज्यादा तारीफ करता है। और वो लड़की बोलती है, मैंने मैजिक इसलिए नहीं सीखा कि मैं लाइफ में सक्सेस पाऊं, मैंने मैजिक इसलिए सीखा ताकि मैं और भी ज्यादा इंप्रूव करूं। और ऐसा बोलने के बाद वो लड़की आगे बढ़ जाती है और तभी उसका टीचर उसको रोकता है और बोलता है कि मिस टियाना, आपने तो काफी ज्यादा अच्छा किया, आपने सारे एलिमेंट को बहुत ही अच्छी तरीके से कंट्रोल किया और इस बात पर तुम्हें बिल्कुल भी घमंड नहीं है, तुम हमारे एकेडमी की काफी बड़ी ज्यादा शान हो। और ये सुनकर टियाना कहती है, आपका शुक्रिया मास्टर। देन अगले सीन में टियाना एक कैफे में जाती है और कैफे में जाकर एलेक्स नाम का एक बंदे को ढूंढता है और टियाना देखती है कि एलेक्स एक लड़की के साथ ऑलरेडी बैठा हुआ होता है और टियाना एलेक्स के पास जाकर बोलती है, मास्टर मेरे लाइटनिंग मैजिक को देखकर काफी ज्यादा खुश हुए और उन्होंने कहा कि मैं एक साल को स्किप कर सकता हूँ ताकि मैं ग्रेजुएट बहुत ही जल्दी हो जाऊँ। ये सुनकर एलेक्स बोलता है, ये तो काफी ज्यादा अच्छी बात है। और तभी एलेक्स के पास में जो लड़की बैठी हुई होती है वो बोलती है कि तुमने जैसा टियाना के बारे में बताया वो तो बिल्कुल ऐसी ही है। तभी टियाना पूछती है कि एलेक्स, अरे ये लड़की कौन है? तभी वो लड़की अपना इंट्रोडक्शन देती है और बोलती है कि मेरा नाम लीने है और उस लड़की को देखकर टियाना बोलती है, ओ तुम तो मर्चेंट हुए करते थे ना। और तभी एलेक्स टियाना को बोलता है, क्या तुम इस तरीके से बात करना बंद कर सकते हो। तभी लीने भी टियाना को बोलने लगती है कि तुमने टीचर को सेड्यूस किया था कि तुम अच्छे मार्क्स ले पाओ, तुम बहुत ही ज्यादा बुरी औरत हो। और ये सुनकर टियाना बहुत ही ज्यादा गुस्से में आ जाती है और बोलती है कि क्या तुम पागल हो क्या, मैंने ऐसा कब किया। एलेक्स टियाना की बात को नहीं मानता है और अब हमें पता चलता है कि एलेक्स टियाना का फियोन्से है। और फिर एलेक्स टियाना को बोलने लगता है, क्या तुम्हें पता है कि काफी ज्यादा बुरा लगता है जब मेरे ही फियोन्से मुझसे ज्यादा नंबर लेकर जाएगी, और अब बहुत हो गया है और मैं अपना और मजाक नहीं उड़ा सकता, और अब से मैं तुम्हारे साथ मेरी जो शादी है वो मैं तुड़वा लेता हूँ और अब से मैं तुम्हारा और फियोन्से नहीं हूँ। और ये सुनकर टियाना काफी ज्यादा शॉक हो जाती है और वो एलेक्स की तरफ ही देखती ही जाती है। और एलेक्स बोलता है, तुम ऐसी नजरों में मुझे कैसे देख सकते हो। देन अगले सीन में हमें दिखाया जाता है कि स्टडी कंप्लीट करने के बाद टियाना उस कंट्री से जा रही होती है और तभी टियाना को एक तितली दिखती है और उस तितली को देखकर टियाना को एलेक्स की बात याद आ जाती है कि तुम अपने नजरों से किसे देख रही हो। टियाना बोलती है, शायद जिसे मैं घूर रही हूँ शायद मैं वो खुद ही हूँ। इसके बाद टियाना एक दूसरी जगह पर पहुंच जाती है और वहाँ पर वो एक घर में पहुंचती है और उस घर की वो सफाई भी करती है। अब अगले दिन टियाना जॉब ढूंढने की कोशिश करती है लेकिन उसको कोई भी जॉब नहीं देता है। टियाना सोचने लगती है कि जॉब ढूंढना तो काफी ज्यादा मुश्किल काम है और वो ये सोचकर चल ही रही होती है। तभी उसकी पैर पर आकर एक पेपर लगता है और जब वो उस पेपर को उठाकर देखती है तो उसे पता चलता है ये पेपर तो एक रेसिंग कंपटीशन का है और इसमें गैम्बल करके पैसे जीता जा सकता है। पहली बार में तो टियाना जीत जाती है, जिसको देखकर टियाना काफी ज्यादा खुश हो जाती है और अब वो कहने लगती है कि गैम्बलिंग करना काफी ज्यादा बुरी बात है और इसकी आदत भी लग सकती है। और देखते ही देखते टियाना गैम्बलिंग में काफी ज्यादा एडिक्टेड हो जाती है और उसकी इसी एडिक्शन की वजह से टियाना काफी ज्यादा पैसे भी हार जाती है, जिसकी वजह से उसके पास इतने पैसे भी नहीं होते जो कि वो अपना घर का रेंट दे पाए। और इसकी वजह से वो पैसे कमाने के लिए वो अब एडवेंचरर बन चुकी है। और काफी सारे लोग टियाना से पूछते तो है क्या तुम मेरे पार्टी ज्वाइन करोगे, लेकिन टियाना की डरावनी शक्ल देखकर वो लोग डर जाते हैं और वहाँ से भाग जाते हैं। फिर हमें टियाना को दिखाया जाता है जो कि वही रेस्टोरेंट में अपनी कहानी बता रही होती है और निक बोलता है तुम्हारे लवर से तुम्हें धोखा मिला और ये तो काफी ज्यादा दुख भरी कहानी है। इसके बाद निक प्रीस्ट से उसकी कहानी सुनता है तो प्रीस्ट बताने लगता है कि वो जो सिटी से आया है वो एक टेम्पल है गॉड ऑफ रेवोल्यूशन का। वो जगह मेडिसिन के लिए काफी ज्यादा फेमस हुआ करता था और मैं वहाँ का ही एक प्रीस्ट हुआ करता था। और फिर हम एक लड़की को देख पाते हैं जिसका नाम मेरन होता है। वो एक प्रीस्ट के पास जिसका नाम होता है जेम, वो लड़की जेम के पास कुछ हर्ब्स कलेक्ट करके लाती है जिसकी वजह से जेम काफी ज्यादा खुश हो जाता है और रिवॉर्ड में उसको एक कॉइन देता है। फिर हम देख पाते हैं कि जेम रात में एक मेडिसिन बना रहा होता है और तभी मिरेल उसके पास आती है और कलेक्ट किया हुआ हर्ब्स को जेम को देती है और रिवॉर्ड में जेम फिर से उसको एक कॉइन देता है। लेकिन मिरल कॉइन पकड़ने की बजाय जेम का हाथ को पकड़ लेती है और बोलती है क्या तुम मुझे पसंद करते हो। और ये सुनकर जेम उसको बोलता है तुम बिगड़ने लगी हो। और लड़की बोलती है कि मैं अब बड़ी हो चुकी हूँ और मुझे एडल्ट होने के लिए और एक स्टेप आगे जाना है। जेम बोलता है तुम्हारी इस बात के लिए मैं तुमको धन्यवाद कहना चाहता हूँ, लेकिन तुमको पता ही है किसी भी प्रेस्ट का कोई भी लवर नहीं हो सकता, इसलिए मुझे माफ कर दो।
और ये सुनने के बाद मिरेल गुस्से में आकर सारे हर्ब्स को वहाँ पर फेंक कर वहाँ से चली जाती है। इसके बाद अगले सुबह एक लड़की जेम को शुक्रिया करती है उसको ठीक करने के लिए और वो लड़की जेम को कॉन्ग्रेचुलेशन भी बोलती है। जेम बोलता है कि किस लिए, और लड़की बोलती है कि क्योंकि तुम अब सीनियर प्रीस्ट बनने वाले हो। जेम बोलता है कि थैंक यू. तभी वहाँ पर चर्च से कुछ गार्ड आ जाते हैं और उनके साथ मिरेल भी होती है और वो गार्ड जेम को पकड़ लेते हैं और बोलते हैं तुम बहुत ही ज्यादा बुरे आदमी हो, तुम इस छोटी लड़की को पैसे दे रहे हो गलत काम करने के लिए। जेम बोलता है कि लेकिन मैंने तो कुछ नहीं किया। और वहाँ पर मिरेल भी झूठ बोलने लगती है और वो जेम को बोलती है आखिरकार तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो, मैंने तुम पर बहुत ही ज्यादा भरोसा किया था। और अब हम देख पाते हैं कि गलत काम के वजह से जेम को पिंजरे में बंद कर दिया गया है और तीन महीने बाद जेम को जेल से रिलीज करा गया होता है। लेकिन सभी लोग मिलकर जेम को उस टाउन से बाहर निकाल देते हैं और कोई भी पर्सन जेम के ऊपर भरोसा नहीं कर रहे हैं कि जेम ने कुछ भी नहीं किया, बल्कि वो सभी लोग मिलकर जेम के ऊपर अंडे और टमाटर मारने लगते हैं। और अब जेम टाउन से निकलकर एक होटल रूम में पहुंचता है और वहाँ पर काम करने वाली एक लड़की के कमर में बहुत ही ज्यादा दर्द होता है। जेम उस लड़की को बोलता है क्या मैं तुमको ट्रीट कर सकता हूँ, और वो लेडी भी मान जाती है। अब अगले सुबह हम उस लेडी को देख पाते हैं जो कि जेम के बेड से निकल कर जा रही होती है और अब जेम भी उठकर नीचे आने लगता है और वो लेडी जेम से पूछती है क्या तुम कल रात अच्छी से सोए और तुम्हारे ट्रीटमेंट की वजह से मेरे कमर का दर्द ठीक हो गया। और अब जेम ब्रेकफास्ट करने लगता है और वो उस लेडी से बोलता है तुम अपने आप को ज्यादा पुश मत किया करो क्योंकि कमर का दर्द जल्दी नहीं जाता। इसके बाद वो लेडी बोलती है कि ठीक है तुम यहाँ पर और भी दिन रुक जाओ। फिर वो लेडी बोलने लगती है मैं तो मजाक कर रही हूँ, तुम्हें लेबरेंथ सिटी में जाना चाहिए और तुमको वहाँ पर दोस्त भी बनाने चाहिए और लवर भी बनाने चाहिए और तुम्हें एडवेंचरर बनना चाहिए। एडवेंचरर बनने के बाद तुम काफी ज्यादा चीजें सीख पाओगे। और फिर वो लेडी बोलती है कि रुको मैं तुम्हें कुछ चीजें देती हूँ। फिर वो लेडी जेम को एक बुक और कुछ कपड़े देती है और बोलती है ये सब चीजें तुम्हें एडवेंचरर बनने में काफी ज्यादा मदद करेंगे। लेकिन जेम कहने लगता है मैं इस चीजें को नहीं ले सकता और मैं तो अब एक प्रीस्ट भी नहीं हूँ। और वो लेडी बोलती है तुम इस सामान को रख सकते हो, एक एडवेंचरर आया था और उसने फीस नहीं चुका पाया जिसकी वजह से वो इन सब चीजों को यहाँ पर रख गया। और अब जाने से पहले वो लेडी जेम को कहती है प्लीज तुम जिंदा रहना। और अब जेम की कहानी सुनने के बाद निक बोलने लगता है तुम एक वुमेन के साथ मजे करने के बाद बाकी सारी लड़कियों के साथ मजे करने लग गए है ना। जेम बोलता है ये थोड़ा रूड तो है लेकिन ये सही है। ये सुनकर टियाना बोलती है मुझे पता है कि सारे लड़के ऐसे ही होते हैं। इसके बाद जेम बोलता है मेरा जो गोल है वो है डीमन गॉड को मारना। इसके बाद निक उस ड्रैगनॉइड लड़की से बोलता है कि तुम अपनी स्टोरी सुनाओ। ये सुनकर वो ड्रैगनॉइड लड़की रोने लगती है और बोलती है मेरे एक चाहने वाले ही ने मेरे से एक बहुत ही ज्यादा कीमती चीज छीन ली। इसके बाद हमें निक के एक सपने को दिखाया जाता है जहाँ पर निक की गर्लफ्रेंड निक के साथ ब्रेकअप कर रही होती है और निक बहुत ही जोर जोर से रो रहा होता है और चिल्ला रहा होता है और बोलता है कि प्लीज मुझे छोड़कर मत जाओ। और तभी हम देख पाते हैं कि निक टेबल से नीचे गिर जाता है और उसकी आंखें खुल जाती है और निक उन्हीं एडवेंचरर को देखता है और वो सभी लोग निक के कमरे में होते हैं और निक उन्हें देखकर सोचने लगता है आखिरकार ये लोग है कौन। निक थोड़ा सोचने लगता है और उसे याद भी आ जाता है कि ये लोग तो वही थे जो कि मुझे रेस्टोरेंट में मिले थे। और वो लोग जागने के बाद निक उनसे बोलता है कि तुम लोग हो कौन, क्या तुम मेरे रूम से जा सकते हो। तभी टियाना बोलती है कि असल में ये मेरा रूम है।
इसके बाद निक और बाकी लोग वहाँ से जाने लगते हैं। इसके बाद निक को उस आइडल जिसका नाम आगेटे होता है उसका याद आता है। इसके बाद निक उन लोगों को बोलता है, क्या हम लोगों को यहाँ से जाना सही रहेगा? क्या हमारा फ्यूचर इससे सही होगा? हम लोगों ने तो हमारा सभी पैसा गैम्बलिंग में उड़ा दिया है और हमें तो ये भी नहीं पता कि कल हमारे सर पर छत रहेगा या नहीं। और हम लोग जो काम को पसंद करते हैं अगर हम उस काम को नहीं कर पाए तो क्या तुम उसको एक्सेप्ट कर पाओगे? भले ही हम चारों एक दूसरे के ऊपर ट्रस्ट नहीं करते, लेकिन हम चारों एक पार्टी बना सकते हैं। और इसके बाद नैरेटर बोलने लगते हैं, ये लोग दुनिया को बचाएंगे, लेकिन अभी नहीं, थोड़े दिन बाद। और ठीक यही पर ही हमारा एपिसोड ऑन खत्म हो जाता है।